बड़ा निमक हराम, बड़ा बेईमान। इस संसार में अगर निमक हराम कोई वस्तु पदार्थ कोई है तो एकमात्र हमारे मन, मन ही सबसे खतरनाक है। कोई गारंटी नहीं। अभी भगवत चिंतन में हमारा मन तल्लीन है, दूसरा मोमेंट में क्या होगा कोई गारंटी नहीं। बड़े बड़े विद्वान कभी मन को हरण करने में समर्थ हो जाता है। ऐसे ही ये मन की गति है, मन भ्रमित हो जाता है। गुरु कृपा से, महत कृपा से, आराधना की कृपा से इससे मुक्त होना संभव। लेकिन साधक अगर लाख कोशिश करे निजी चेष्टा के द्वारा ये माया पार लगाना संभव नहीं है। इसीलिए भगवान गीता में कहे हैं, दैवी जैसा गुणमयी मम माया दुरत्यया ममैव जे प्रपद्यन्ते माया में तंग तरन्ति ते। अर्जुन, ये गुणमयी मेरी जो माया है, मेरी माया, ये पार लगाना संभव नहीं है। भगवान खुद कह रहे हैं दैवी जैसा गुणमयी मम माया दुरत्यया, तो कैसे हो सकता है न मामे वो जे प्रपद्यन्ते माया में तंग तरन्ति ते। जो मेरी शरणागत हो जाते हैं, मेरी कृपा से वो माया पार लगा सकते हैं। इसीलिए शरणागति, अपने को दीनहीन भावना लेकर के किसी का दोष नहीं देखना चाहिए।
इसमें ये
ये बहुत खतरनाक चीज है। किसी का दोष देख लेते हैं ना, जो ये तो इसका अंदर तो ये अवगुण है, इसका अंदर तो ये अवगुण है, इसका अंदर है, तो भगवान तुमको चाका के छोड़ देंगे, उससे ज्यादा अवगुण तुम में है। किस मोमेंट में तुमको गिरा देंगे कोई गारंटी नहीं है। इसीलिए हमारे महाप्रभु ने चैतन्य चरितामृत में एक श्लोक बताए हैं, अपना को हीन ज्ञान अयोग्यता बुद्धि, इसी में ही प्रेम, इसी में सर्वसिद्धि। लो, सब अच्छे हैं, सब सुंदर है, एक एक मात्र मलिन मैं ही हूँ, मोह से कौन कुटिल खल कामी, ऐसे भावना है ना। तो प्रभु कृपा से वो माया पार लगा दे सकते हैं, नहीं तो ये दुष्पार दुर्बार ये माया पार लगाना अपने निजी चेष्टा के द्वारा, साधन के द्वारा कदापि संभव नहीं है।
इसका मतलब ये रहा कि साधक के जीव के पास तो कोई सामर्थ्य रही ही नहीं, जीव अपनी अपनी तो कोई सामर्थ्य है ही नहीं, उसका प्रयास भी विफल रहा। जो प्रयास कर रहा है वो प्रयास भी विफल चला जाता है।
ना। प्रयास विफल क्यों जाएगा? प्रयास विफल क्यों जाएगा?
सादा बच्चा जब बच्चा माँ की गोदी में चढ़ करके स्तनपान नहीं कर सकता है, लेकिन वो प्रयास करते माँ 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 माँ, तो माया माँ की दया आती है, उठा लेते हैं गोदी में लेकर के स्तनपान कराते हैं। ऐसे ही साधक को जो चेष्टा, उसका कष्ट, उसका तकलीफ, उसका आरती देख करके करुणा शक्ति जो आकर के उसको उठा लेते हैं, उसको हृदय में जा करके करुणा शक्ति जा करके उसको सब माया मलिनता जो है दूर कर देते हैं, कृपा साध्य। लेकिन वो साधन चेष्टा वो करना पड़ेगा, बच्चा को रोना पड़ेगा। बच्चा खेल रहा है, माँ थोड़ी गोदी में लेकर काम छोड़ के स्तनदान करेंगे। बच्चा रो रहा है, पीट रहा है, है तब माँ काम छोड़ करके जल्दी उठा लेते हैं। तो ऐसी साधन चेष्टा ये चाहिए। साधन बिना साध्य वस्तु कबू नहीं पाए, कृपा करी कहो राय पावार उपाय। साधन चेष्टा और नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध्य कबू नय, ये भी कह रहे हैं। साधन के द्वारा होता नहीं है, लेकिन साधन चेष्टा छोड़ने से होगा नहीं। वो परिश्रम, साधन का क्लेश परिश्रम, वो देख करके करुणा शक्ति आकर के उसको कृतार्थ कर देते हैं। ये बात है।
बार बार असफल होता है, लेकिन एक मोमेंट पर जाकर के
हाँ हाँ, वो दया करुणा है ना, करुणा शक्ति तब उतर आती। आहा, इतना चेष्टा कर रहा है, इतना कोशिश कर रहा है, इतना रो रहा है, आहा, तो भगवान की करुणा शक्ति आती है, उतर आती है, आकर के उसको कृतार्थ करते हैं। साधन रुक गया, करुणा भी रुक गई, साधन चेष्टा रुक गई। तुम जानते कृपा साध्य है, कृपा बिना कुछ होता नहीं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, घूम रहे हैं, कृपा भी रुक गई, देख रहे हैं, होगा नहीं। तीव्र साधना, साधन का क्लेश स्वीकार करना ही पड़ेगा।
महाराज एक बात कि संत महापुरुष का कृपा जो उनके उनके द्वारा जो दीक्षित है और उनके चरणों में जो आश्रित है उनको होगा, या जो भी उनके चरण प्रति प्रेम रखते हैं सबको मिलेगा?
देखो, संत नहीं, गुरु के प्रति श्रद्धा निष्ठा होनी चाहिए, है ना। गुरु निष्ठा प्रधान है। गुरु के प्रति गुरु चरण में श्रद्धा निष्ठा नहीं, दूसरा संत के प्रति बहुत निष्ठा प्रेम, ये कपट है, वो क्रियाशील होगी नहीं, समय लग जाएगा,
हाँ।
है ना।
किसी संत के श्री चरणों में अनन्य निष्ठा हो और उनकी सेवा भी की हो।
किंतु गुरु चरण आश्रय करके गुरु गुरु में श्रद्धा, तीव्र श्रद्धा होनी चाहिए। मान लो गुरु में हमारी निष्ठा नहीं है, लेकिन कोई संत के प्रति हमारे खूब श्रद्धा है, निष्ठा है, तो ये कपट है, ये होगा नहीं।
गुरु को उपेक्षा करके वो निष्ठा कम में होगा।
नहीं, गुरु को उपेक्षा नहीं कर रहे, गुरु के प्रति जैसा भाव है वो तो है ही, अब पर अपने बल से तो वो होगा नहीं, लेकिन किसी संत के प्रति एक शुद्ध विशुद्ध निष्ठा है उनकी, तो क्या वो असफल रहेगा? उसका कोई आ, फल प्राप्त नहीं हो?
देखो, अगर गुरु में निष्ठा है, अनन्य निष्ठा है, तो संत के प्रति प्रेम तो लाभदायक है, अच्छा है।